बेस क्या है संसार का? आपके संसार का बेस क्या है? बेस यह है कि मैं, मेरे, मेरा, मैं तय करूंगा, मैं जानता हूं, मैं ज्ञानी हूं। उसके आधार पर आपने दो टुकड़ों में विभाजित कर दिया कि परमात्मा अलग और ये संसार अलग। अब ये बेसलेस बात हो गई, परमात्मा ही है। अब आप भटक क्यों गए हैं? समझना इस बात को। मैंने बार बार समझाया, जब तक आप इस पल में नहीं आ जाओगे एक बार को, संतोष परम धन, संतोष में नहीं आ जाओगे कि सब कुछ बराबर है। बस एक बार ये एहसास करना है कि सब कुछ परफेक्ट है। क्यों परफेक्ट है? क्योंकि सब कुछ परमात्मा है। एक बार कितना आसान है। परिणाम क्या होगा मुझे कोई बताए। चलो, यदि एक क्षण को आपने एहसास कर लिया कि सब कुछ परमात्मा है और परफेक्ट है, तो उसका परिणाम क्या होगा?
चारों ओर परमात्मा ही दिखेगा।
वो ही है, बदलने की जरूरत क्या है? सबसे बढ़िया बात है कि फिर आपको कुछ भी बदलने की जरूरत नहीं रह गई। यदि परफेक्ट है तो बदलने की जरूरत नहीं है। सब कुछ परमात्मा है तो कुछ त्यागने और ग्रहण करने की जरूरत नहीं है। बस इतना सा ज्ञान है। उस पल के बाद क्या होगा? सब कुछ परमात्मा बदलेगा, बस। फिर आप नहीं बदलेंगे, सब कुछ परमात्मा बदलेगा। उसी क्षण परमात्मा पूरा का पूरा भीतर घुस जाएगा, उसी क्षण, बस उस एक क्षण में वाल्मीकि वाल्मीकि हो जाता है, कालिदास कालिदास हो जाता है, एडिसन एडिसन हो जाता है। एक क्षण की बात है। और बुद्ध बुद्ध हो जाते हैं, क्योंकि अब मुझे कुछ बदलना ही नहीं है। अब तुझे लगता है कि इतना इतना बदलना है तो बदल दे, तुझे लगता है इतना इतना देना है तो दे दे, लेकिन तू कुछ ले भी जाएगा तो परमात्मा बचेगा, कुछ दे भी जाएगा तो भी परमात्मा ही बचेगा। परमात्मा ही है बस, और सब कुछ परफेक्ट है तो फल की कामना समाप्त।
सब कुछ परमात्मा है तो फल की कामना की कोई आवश्यकता नहीं है, प्रयास की कोई आवश्यकता नहीं है और समाधि की कोई आवश्यकता नहीं है। बस यह कला है, यह जादू है, यह मैजिक है, यह सत्य है। अभी पृथ्वी को कितना ज्ञान आवश्यक है कि दूरी पे घूमना है और घूमते ही रहना है। यदि वो सोचने लग जाए मनुष्यों की तरह, ये सूर्य कैसे रोशनी दे रहा है, तेरा सब्जेक्ट है क्या? <laughs> हाथ में गिटार है, ये न्यूटन लॉ क्या होता है? अरे मेरे भाई तू गिटार बजाना यार, है? यदि तुझे जानना आवश्यक होगा तो परमात्मा जनवा देगा। बस देने वाला श्री भगवान, लेने वाला श्री भगवान, मैं कुछ भी नहीं, मैं कुछ भी नहीं, बस। सो उम्मीद है आप समझ गए। आपने दो भागों में विभाजित कर दिया, एक को संसार बना दिया और संसार बना दिया तो अलग से परमात्मा भी बना दिया। सो इस आधार रहित और दुराग्रह युक्त संसार क्या है? दुराग्रह है। नहीं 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 ये नहीं और ये हाँ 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 बस। अरे जो है वो क्या ब्यूटीफुल है, आप समझ ही नहीं रहे हैं। मीरा को पत्थर पड़ रहे हैं, फिर आप कहानियों में सुनते पत्थर फूल बन गए। पत्थर फूल नहीं बनते हैं। मीरा का मन ही ऐसा हो गया कि पत्थर भी फूल का मजा दे रहे हैं। बस इतनी सी बात है। परमात्मा एक कला है जहां सब कुछ बोलता है। परमात्मा एक कला है। मैं बार बार कहता हूं, सोचना, जो जो शब्द मैं कहता हूं या गीता, अष्टावक्र, लाओत्सु में जो जो शब्दों का प्रयोग हुआ है उन्हें बराबर ध्यान से सुनो, समझो। संकल्प बस खतरनाक, सोचना खतरनाक, कहीं अलग से परमात्मा देखना सबसे खतरनाक, उससे बड़ा तो कुछ भी खतरनाक हो ही नहीं सकता है। और दुनिया का हाल ये है, उसका एकमात्र कारण है कि सबने कहीं ना कहीं किसी ना किसी में परमात्मा देखा है। जबकि कृष्ण अर्जुन से कहते हैं, कि जिस रोज तुझे अपने में परमात्मा नजर आ जाएगा, उस रोज तुझे मुझ में परमात्मा नजर आएगा, और उस रोज तुझे सब और परमात्मा ही नजर आएगा। फिर तू ये बकवास नहीं करेगा कि इस युद्ध में परमात्मा नहीं है। कैसे नहीं है? कैसे नहीं है? आप में कला नहीं है, आपका कम्युनिकेशन नहीं है। परमात्मा एक कला है। आप कलाकारों से पूछो, मैं बार बार कहता हूं, यदि परमात्मा कहीं है तो वो कला और विज्ञान में है। इन लोगों में तो है ही नहीं, दूर दूर तक नहीं है। इन पंडित मौलवी पादरियों का तो परमात्मा से कुछ लेना देना ही नहीं है। आप जिसे भी धर्म का आधार मानते हैं, आप समझते क्यों नहीं है? क्राइस्ट कहते हैं, है ना, कि जो बचने की कोशिश करेगा वो मिटा दिया जाएगा। अब आप 24 घंटे क्या कर रहे हैं? बचने की कोशिश। क्यों? अरे तुम जानते नहीं मैं कितना महत्वपूर्ण हूं। यदि मैं ना रहा या मुझे कुछ हो गया तो ये संसार का क्या होगा? है सबको इतनी चिंता अपनी, सब बचने की कोशिश में लगे हैं, लेकिन जो बचने की कोशिश करेगा वो मिटा दिया जाएगा, और जो मिटने को तैयार है उसकी एक आवाज पे वो बचा लिया जाएगा। होता क्या है, हमको क्राइस्ट, बुद्ध, कबीर, Krishna, अष्टावक्र, लाओत्जू, नानक और ये जितने भी ज्ञानी हैं, जितने भी शायर हैं, खतरनाक जान पड़ते हैं। इसलिए Krishna को मिटाने के लिए, अष्टावक्र की बातों पे धूल झोंकने के लिए हिंदू शास्त्र लिखे जाते हैं। बुद्ध की बातों को खत्म करने के लिए बौद्ध शास्त्र लिखे जाते हैं। क्राइस्ट की बात को खत्म करने के लिए बाइबल लिखी जाती है, क्योंकि उनकी बातों में दुकान नहीं है। सीधा सीधा सत्य है, सीधा सीधा सत्य है। और यह खेल युगों से चला आ रहा है और सब उस खेल के शिकार हैं। और वो खेल क्या है? आपको दुराग्रह पकड़ाने का, कि ये अच्छा, ये बुरा, ये पाप, ये पुण्य, ये भगवान, ये भगवान नहीं, दृष्टि खत्म कर देते हैं आपकी। आपके पास पारस है, आपके पास सब कुछ है, परमात्मा है, मतलब समझते हैं। अरे एक मूर्तिकार होता है, वो पत्थर देखता है और पत्थर को देखते ही कह देता है, इसको यहां यहां से काटूंगा तो इसमें से ऐसी मूर्ति निकल आएगी। पत्थर भी बोलता है नतमस्तक है मूर्तिकार के सामने।
एक चित्रकार ब्रश उठाता है और पहला ब्रश घुमाता है कि कागज खुद बोलने लगता है कि अब यहां घुमा, अब वहां घुमा, अब वहां घुमा। वो सोचता नहीं है, समझ लेना, वो सोचता नहीं है, कागज बोलता है। यहां पर किसी ने कभी कोई डिजाइन बनाई हो, पेंटिंग बनाई हो, धुन बनाई हो, तो उसे आइडिया होगा कि परमात्मा के सामने सब बोल पड़ते हैं। क्या पत्थर, क्या मनुष्य, क्या चांद, क्या तारे। ये आपकी कला है, ये आपके भीतर है। पेंटर ठाक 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 ठाक, फिर कागज बोलना बंद कर देता है ना, तो वो भी ब्रश छोड़ देता है, बस फिर बैठा रहता है। हमको लगता है वो सोच रहा है, वो सोच नहीं रहा है, कागज ने बोलना बंद कर दिया है <laughs> कि अब कहाँ घुमाऊं। आप डिजाइन बनाएं और उसमें फोटो रखें, फोटो खुद बोलती है कि इतना बड़ा करो, मुझे इतना छोटा करो, इस वाक्य को यहां खींचो, हर चीज बोलती है क्योंकि कण कण में वो है। और जब तक वो कला नहीं आएगी कुछ नहीं होगा। बिजनेस भी बोलता है, ग्राहक भी बोलता है, हर चीज बोलती है। आप क्या समझते, कला ही नहीं है, मालूम ही नहीं पड़ता है। सो इस आधार रहित और दुराग्रहयुक्त संसार का पोषक अज्ञानी ही है। आप उसको ढोए हुए हैं। अरे भाई, सब कुछ परमात्मा है और जल्दी जल्दी पता लगाओ वो है। बस एक ही डायरेक्शन में चल पड़ो कि गड़बड़ क्यों नजर आ रही है। जब Krishna कहते हैं कि जो हुआ अच्छा हुआ, जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, जो होगा अच्छा होगा, तो फिर हमको क्यों नहीं बात समझ में आ रही है? हमारे साथ परमात्मा ये स्पेशल ट्रीटमेंट क्यों कर रहा है कि जो हुआ अरे भूल जाओ भूल जाओ, जो हो रहा है देखा नहीं जाता, क्या होगा अरे पूछे ही मत। अरे ये क्या हाल बना रखा है, तीनों काल बर्बाद हो गए। सो अष्टावक्र कह रहे हैं कि इस अनर्थ के मूल संसार का मूलोच्छेद ज्ञानियों द्वारा किया गया है। ज्ञानियों ने पता लगाया है, ज्ञानी जानते हैं कि सब कुछ परमात्मा है और उनके सामने सब कुछ परमात्मा हो जाता है। सब कुछ परमात्मा ही है, यह आपको समझना पड़ेगा। उस ऊंचाई पर जाना ही पड़ेगा या उसके निकट जाना पड़ेगा।
Deep Trivedi द्वारा लिखित मैं गीता हूँ है अमेज़न की नंबर वन बेस्ट सेलर। साथ ही भारत के प्रमुख बुक स्टोर्स में भी मैं गीता हूँ है एक बेस्ट सेलर। मैं गीता हूँ भगवत गीता की psychology पर संपूर्ण 700 श्लोकों की एक अभूतपूर्व व्याख्या।